अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है हमारी ईद जो बहुत ही अच्छी गुज़री, बहुत enjoy किया। यहाँ पे जी मैं व्लॉग वहीं से स्टार्ट करूँगी कि ईद वाले दिन जो है शाम को मैं अपनी नंद के घर से आई, फिर मैं बस सोच रही थी कि अब क्या करूँ, क्योंकि कोई भी प्लान नहीं बन रहा था, ना कहीं बाहर जाने का ना कहीं और। और फिर मैंने क्या किया, अपने भतीजे को फ़ोन किया, मैंने कहा आप ऐसे करो मुझे लेने आ जाओ। मैंने वैसे तो अपनी अम्मी के घर ईद के दूसरे दिन जाना था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं आज ही चली जाती हूँ। बस जैसे ही मैंने अपने भतीजे को कॉल की और वो तो वैसे ही <laughs> पहले ही वेट कर रहा था, वो मुझे चाँद रात को ही कह रहा था कि फुफ्फो आप कल आ जाएँ, तो मैं उसको कही थी नहीं कल नहीं परसों आऊँगी, क्योंकि ये मेरा वही भतीजा जो कराची में वहाँ पे रहते हैं, वो भी अपने दादा के घर ईद करने आए, मतलब मेरी अम्मी अब्बू के घर ईद करने आए हुए। तो खैर फिर यहाँ पे जैसे मैंने उसको कॉल की, वो तो ऐसे था जैसे पहले वेट कर रहा है, वो फ़ौरन से जो है दस मिनट में घर से निकल आया और तकरीबन वो आठ सवा आठ बजे मेरे पास था और नौ सवा नौ जो है हम मेरी अम्मी के घर पहुँच गए थे। अम्मी के घर पहुँचे, रात थी, खैर सब बैठे गप्पे शप्पे की। उसके बाद जो है मैंने कोई व्लॉग भी नहीं बनाया, बस वो पीछे थोड़ा आपने देखा होगा अब्बू थे, भाई थे और बच्चों को ईदी वीदी दे रहे थे। उसके बाद जी आगे अगला दिन ईद का दूसरा दिन स्टार्ट हो गया। ईद के दूसरे दिन हम सो के उठे तो सोचा क्या करें, फिर मैंने सोचा हमारे करीबी घर के जो है गाँव है वहाँ पे मेरी बड़ी बहन रहती है मुझसे, माशाअल्लाह वो बहुत बड़ी बहन है, उनकी शादी में मैं बहुत छोटी थी, इतनी छोटी थी मैं कि उसकी बारात वाले दिन मैं इतना रोई इतना रोई, मैं किसी बारात वालों के साथ ही गाड़ी में चढ़ के उनके घर चली चली गई थी। और फिर मेरी जो बाजी थी उन्होंने वहीं पे देखा था कि ये भी आ गई है, मतलब इतनी छोटी थी। तो खैर यहाँ पे मैं अपनी इस बहन के घर जो है पंद्रह साल के बाद गई थी, क्योंकि मेरी शादी हो गई अपने घर में तो कभी जाना ही नहीं हुआ था। अक्सर जैसे हम लोग ईद वगैरह पे जाते तो वो भी अम्मी के यहाँ आई होती तो हमारी मुलाकात हो जाती है, तो इसलिए मैं कभी जो है कभी गई नहीं थी। आज हमने सोचा क्यों ना बाजी के यहाँ भी जाते हैं, तो फिर भतीजा भी मेरा आया हुआ था, ये भाभी भी बड़ी आई हुई थी। फिर थी कि एक दूसरे भाई की गाड़ी थी और एक इनकी गाड़ी थी, फिर दो गाड़ियाँ जो हैं हम भर के चले गए। खैर इतना enjoy किया, तो इतना enjoy किया क्योंकि इनका घर जो है ना बहुत वो पुराने ज़माने का नहीं जैसे बना होता, मतलब ये सिखों के ज़माने का घर है इनका। तो बस अब इंशाल्लाह ये तोड़ के बनाएंगे दोबारा से। अब बच्चों के मुस्तकबिल का वो कह रहे हैं जहाँ पे बच्चे सेटल हों तो वहीं भी हम बनाएं। खैर ये माहौल जो है इनका इतना अच्छा लग रहा था मुझे, खुला घर बड़ा और वो पुराने ज़माने की जैसे हवेली टाइप होता है ना, बहुत बड़ा वैसे था, ग्रीनरी थी। यहाँ पे देखिए शहद की मक्खियों का छत्ता भी लगा हुआ है और मतलब बहुत अच्छा, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा enjoy किया, बच्चों ने बहुत ज़्यादा enjoy किया। खैर यहाँ पे हम लोग गए, कुछ देर बैठे, बातें बातें की, फिर बाजी और उनकी बेटी जो है वो चाय वगैरह बनाने लग गई थी। यहाँ पे हम लोगों ने चाय वगैरह पी और बाजी ने अपने बेटे को भेजा था समोसे और केक लिया। <laughs> वो ऐसा गया लेने कि यहाँ पे हम लोगों ने जो है पकौड़े वगैरह खा रहे थे, तो वो उसके फिर बाद आया था जाके।
खैर यहाँ पे चीज़ अब वो थोड़ा बना रही थी, जो भी थोड़े थोड़े मैंने क्लिप ले ली, क्योंकि जब हम लोग बहन भाई मिले होते हैं ना तो फिर इतना वो अपनी बातें और ये सब मुझे इतना वीडियो शूट करने का याद भी नहीं रहता। अम्मी के यहाँ क्या खाया, खाना बना और सब कुछ जो है मैंने सोचा था वीडियो बनाऊँगी, लेकिन जो है इतनी वो आपस में इतने लोग मिले हुए थे, हम लोग इतनी गप्पे शप्पे तो मैं कोई भी वीडियो बना ही नहीं सकी। मुझे बाद में याद आता तो वो ये किया था तो मैं इसकी वीडियो बना लेती, लेकिन जो है उस टाइम पे मुझे याद ही नहीं रहता था। खैर यहाँ पे हम लोगों ने जो है पकौड़े, समोसे, चाय, फ्राइज़ और सब कुछ ही जो आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक खा पी लिया था। और यहाँ पे देखिए इस तरह से हम मोबाइल जो है ना किसी टहनी में फंसा के भी आप वीडियोस वगैरह बना सकते हैं, बच्चे इस तरह से बना रहे थे। खैर फिर हम बाजी के यहाँ कोई तीन साढ़े तीन घंटे बैठे, वहाँ से निकले तो रास्ते में ही मेरे हस्बैंड के चचा की बेटी का घर है, मतलब मेरी वो भाभी की बड़ी बहन भी है। तो खैर हम लोगों ने सोचा जाते हुए इनको भी मिल जाए। हम लोग फिर यहाँ आगे एक गाड़ी तो चलेगी थी सीधी घर, मैं, मेरी बड़ी भाभी, मेरा भतीजा भतीजी और जो है मेरा, हम लोग यहाँ आ गए थे। हमने कहा थोड़ी सी देर जो है यहाँ पे ठहर के तो फिर हम लोग जो है चले जाएंगे घर पर। तो खैर यहाँ पे हम जो है तकरीबन आधे से पौना घंटा ठहरे थे, बहुत ज़्यादा नहीं ठहरे थे। इनकी काफ़ी भैंसें ये अपनी मतलब जहाँ पे इनकी ज़मीनें हैं ना, गाँव हैं, वहीं रहते हैं और गाँव में सिर्फ इनके घर हैं, इनकी ज़मीनें यहाँ पे। और मतलब जैसे एक गाँव में बहुत बहुत सारे लोग रहते होते हैं, इस तरह नहीं रहते, बस इनके जो तीन चार भाइयों के घर हैं बस वही हैं और इनकी ज़मीनें हैं पीछे। और यहाँ पे मैं बताऊँ कि इन लोगों ने शहर में भी घर लिया हुआ है जहाँ पे मेरी अम्मी वाले रहते हैं, क्योंकि इनके बच्चे अब ज़ाहिर सी बात स्कूल पढ़ते हैं। लेकिन यह है कि फिर भी ये दरमियान में गाँव आते जाते रहते हैं। जैसे अब ईद करने भी ये गाँव आए हुए। अच्छा ये गाँव जो है मतलब मेरी अम्मी के शहर से जो शहर है उससे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के फासले पे है, कोई ज़्यादा दूर नहीं है। खैर यहाँ पे हम बैठे थे, बहुत ये लोग कह रहे थे चाय बनाएं, क्योंकि हम लोग इतना खा पी के आए थे तो हमने कहा ना चाय ना कोई भी चीज़ हमने नहीं खानी, बस हम लोग सिर्फ जो है मिलने आए हैं। और इतनी ठंडी हवा थी, इतना अच्छा मौसम था कि वही चारपाइयाँ बिछी हुई थी, मेरा भतीजा तो यहीं पे लेट गया था। खैर गाँव का जो माहौल होता है बहुत अच्छा होता है, क्योंकि हम लोग जो है कराची में <laughs> जो रहते हैं ना, वहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनी हुई हैं कि कोई हवा इतनी ज़्यादा लगती नहीं। यहाँ पे खुले बड़े बड़े घर और सब बहुत ज़्यादा हवा चलती है, ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है। खैर यहाँ पे हम जा रहे थे रोड पे तो मैंने देखा चिंगची जो होती है रिक्शा, वो बाइक आगे होती है और वो रिक्शा पीछे होता है। यहाँ पे बाइक पीछे थी और रिक्शा आगे था। खैर हम लोग जो फिर वहाँ से निकले, फिर सोचा अब कहाँ जाएँ, यहाँ पे मेरी छोटी भाभी का घर था मेरी अम्मी के ही शहर में। फिर हम लोग जो है छोटी भाभी के घर आ गए, क्योंकि इनकी अम्मी ने भी अब पहले यही घर था इनका, लेकिन इन्होंने जो है तोड़ के दोबारा बनाया क्योंकि वो काफ़ी पुराना हो गया था। मैं जब से गई नहीं थी, थी और मैंने फिर सोचा कि आज जो है मैं यहाँ पे भी हूँ, क्योंकि भाभी भी यहीं पे थी। और फिर हमने कहा चलें छोटी भाभी को भी यहाँ से जाते हुए ले भी जाते हैं और जो है घर भी देख लेते हैं, आंटी वालों से मिल भी लेते हैं। तो यहीं पे इसी गली में मेरे भाई का घर बन रहा था, वो भी देखना था।
खैर यहाँ पे जो है मैंने इनका घर वर देखा सारा और जब भी मैं अब जब किसी की चीज़ देखने सब मुझे कहते हैं वीडियो बना लो वीडियो बना लो तुम्हारा ब्लॉग बन जाएगा। <laughs> तो यहाँ पे जी ये था इनका ड्राइंग रूम। माशाल्लाह से घर इन्होंने बहुत अच्छा बनाया और घर बहुत बड़ा है। तो मैंने खैर उतनी तो वीडियो बनाई नहीं है जितना बड़ा घर है। यहाँ पे मिठाई का डब्बा लेके जाती हूँ। मैंने कहा खोलना खोलना वीडियो बनाती हूँ। खोला तो वो खाली था। और फिर जी यहाँ पे ये इनका भाभी के भाई का घर है। वैसे तो ये कराची में रहते हैं और ये ब्यूटिशियन है बहुत बड़े, लेकिन ईद वगैरह वो यहीं आके करते हैं। छोटा है अभी मतलब शादी वगैरह इसकी नहीं हुई। तो ये था उसका रूम, मैंने उसकी भी बनाई थी। मतलब थोड़ी थोड़ी जो है ना जहाँ जहाँ से मैं क्लिप ले सकती थी मैंने ले लिए। <laughs> क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मुझे व्लॉग बनाना होता है क्योंकि आजकल मैं घर पर नहीं हूँ तो मैं कुकिंग वगैरह तो कर ही नहीं पाती। फिर जो है मैं इस तरह की सारी जो है छोटी छोटी चीज़ें जो है शूट कर लेती हूँ ताकि मेरा एक अच्छा सा व्लॉग बन जाए। यहाँ पे भी जी ये बच्चियाँ बना रही थी पिक्स और फिर मैंने सोचा थोड़ी सी जो है मैं इनकी भी वीडियो बना लूँ। फिर जी मैंने इनकी भी वीडियो बना ली थी और मेरी भाभी वाली जो है छः बहनें हैं माशाल्लाह से और सारी मैरिड है, बस एक रह गई है शादी वाली और इनके अम्मी अब्बू होते हैं इस घर में। खैर भाभी के घर से निकले, हम पैदल ही निकल आए थे क्योंकि बिल्कुल करीब ही जो है ना दो चार घर छोड़ के मेरे छोटे भाई का घर बन रहा था। अच्छा यहाँ पे इन्होंने रहना नहीं है, ये मतलब इन्होंने रेंट पे देना है। माशाल्लाह बहुत अच्छा बन रहा था क्योंकि ये मतलब कॉर्नर का है और ये नीचे जो है शॉप वगैरह बना के तो फिर रेंट पे दे देंगे सारी और एक क्लिनिक बनेगी, किसी डॉक्टर ने लेना है रेंट पे और जो है फिर बाकी बाद में ऊपर जो है घर बना के रेंट पे दे देंगे क्योंकि जहाँ पे वो रह रहे हैं उन्होंने वहीं रहना है। तो ये फिर अब देखें मुस्तकबिल में वो क्या करते हैं। बस यहाँ पे मैं भाभी मुझे ये सारा दिखा रही थी और हम ऊपर छत पे आ गए थे, चार दीवारी हुई नहीं थी अभी तो डर भी लग रहा था मेरा गिर नहीं जाए, फ़ौरन से हम जल्दी नीचे आ गए थे। ये था जी बाहर से सारा, ये सामने की जो शॉप्स हैं यहाँ पे तो क्लिनिक खुलेगी, बाकी जो इस साइड वाली सारी शॉप हैं ये सारी जो है वो कोई भी रेंट पे लेके जो जिसने खोलनी होगी वो खोल लेंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला इनके नसीब में करे। तो ये था जी, यहाँ से फिर हम लोग निकले और <laughs> यहाँ से हमने सोचा अब कहाँ जाएँ, क्योंकि जब मैं अम्मी के घर जाती हूँ ना तो अक्सर ऐसा होता है कि मैं घर से ही रह के आ जाती हूँ और फिर जब मैं घर अपने आ जाती हूँ तो मुझे अफसोस आता है मैं गई थी, मैं किसी से मिली नहीं। अब की बार इस तरह था कि मेरे साथ बड़ी भाभी मिली हुई थी ना, वो भी कराची से आई हुई थी ईद करने, तो हम दोनों मिल के घूमते रहे। खैर यहाँ पे आके हम सामने ही रूम में थोड़ी देर बैठे और यहीं से मैंने और बड़ी भाभी ने प्लानिंग कर ली कि अब कहाँ जाना है। <laughs> और यहाँ से जी मेरी खाला का घर जो है पिछली गली में है, मैं और भाभी जो है खाला के यहाँ गए थे। मैंने कहा खाला से भी मिल लें, नहीं तो फिर ये होता है कि अक्सर रह ही जाते हैं। खाला के घर गए, फिर पीछे एक पड़ोसन का घर था, उनके घर गए, यहाँ से जी हम आ गए थे अपने घर पर। <laughs> इतना घूमे ईद के, ये सारा जो मेरा व्लॉग है ईद के दूसरे दिन का व्लॉग है और मुसलसल जो है हम लोग जब सुबह उठे हैं ना, उठने के बाद घर से निकले हैं तो घूमते ही रहे। अच्छा पूरी रात भी नहीं सोए, सब बैठे रहे हम लोग, गप्पे वप्पे मारते रहे, बड़ी बातें शातें की हम सबने, बहुत इंजॉय किया। और फिर सुबह फजर की नमाज़ पढ़ के मैं छत पे आ गई। मैंने कहा थोड़ा सा ऊपर से जो है बाहर का नज़ारा देखूँ। ये हमारे घर के सामने ईदगाह है, ये जो लाइंस वगैरह नज़र आ रही है ना ईद की नमाज़ के लिए जो है लगाई हुई थी। और ये था हमारे घर से जो है ऊपर छत से सारा बाहर का नज़ारा।
और इसके पीछे भी मेरे ही भाई का घर है। मेरे माशाल्लाह से तीन भाई हैं, एक की डेथ हो गई है, दो हैं। और ये था जो मेरा आज छोटा सा एक व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद पसंद आया होगा। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह फिर आऊँगी एक और अच्छे व्लॉग के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।